नमस्कार दर्शकों, मैं राजेश पुरी, प्रोग्राम करंट इश्यूज में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ स्टूडियो में विराजमान है स्वरणजीत बाबा जी, जो कि हमारे चैनल के सीनियर पत्रकार हैं। बाबा जी, स्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं जी।
पुरी साहब, आपका और एवन पंजाबी का मैं बहुत बहुत धन्यवादी हूं कि आपने इस लायक समझा कि आज इस कार्यक्रम में आपने हमें बुलाया, और मैं एवन पंजाबी के समस्त परिवार की तरफ से, चैनल की तरफ से सभी दर्शकों का बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं।
बाबा जी, बात आज है नशे की, कि नशा है क्या। देखिए, नशा, अगर नशे की बात करें तो नशा आज तो शुरू नहीं हुआ। अगर हम पिछले पचास साल का वो देख लें या उससे भी पहले की बात करें तो तब लोग कैसा नशा करते थे, पहला सवाल मेरा ये।
सबसे पहले पुरी साहब, आपने बात की कि नशा, नशा जितने भी आज तक हमारे इतिहास में बड़े-बड़े इतिहासकार हुए हैं, ये नशा शब्द का इजाद जो हुआ है वो एक डेडिकेशन टू your work, आप किसी काम के लिए कितने ज़्यादा शिद्दत से किसी काम के पीछे पड़ जाते हैं, और एकदम से वहाँ उस समय कहा जाता था कि इसे इस चीज़ की एडिक्शन हो गई, आदत हो गई, नशा हो गया।
किसी भी चीज।
किसी आज से सत्तर साल पहले जब हमारे युवा इक्कीस वर्ष की उम्र में हमें देश की आज़ादी दिलाने के लिए निकले, उन्हें नशा था कि इस भारत देश को, इस माता को आज़ाद करवाना है। शहीद आजम भगत सिंह, राजगुरु चंद्रशेखर, और ऐसे ही इंग्लैंड में जब वो ट्रैवल कर रहे थे फर्स्ट क्लास ट्रेन में, तो उन्हें ट्रेन से उतार दिया, जिनके पास टिकट भी थी, उन्हें आज हम फादर ऑफ नेशन कहते हैं, उन्हें नशा हुआ कि अपने देश को मैंने आज़ाद करवाना है।
क्या बात, जी जी,
तो ऐसे बहुत से उदाहरण हैं हमारे इतिहास में नशे को लेकर। लेकिन आज कलयुग है, कलयुग का आ, मैं ये कहूँगा कि स्टार्ट तो ये उसी समय से हो गया था, लेकिन
अच्छा, मैं आपको टोक रहा हूं बीच में। देखिए कितनी अच्छी आपने एग्जाम्पल दी, मुझे बहुत अच्छा लगा, दर्शकों को भी ये चीज़ बहुत भाएगी कि नशे का प्रकार है कि नशा भगवान के नाम का भी है, नशा देश की आज़ादी का भी है, लेकिन उसके साथ-साथ जो मेरा सवाल ये था कि जो हम वैसे नशा करते हैं अपना सिर घुमाने के लिए या वैसे जैसे मर्जी हम उस चीज़ को ले लें, तो पुराने समय में लोग किस तरह का नशा किया करते थे?
मैं आपको यही, इसीलिए मैं नशे की बात की पहले, वो कह, हर बात जो है पॉजिटिविटी से, से शुरू होनी चाहिए, मेरा ऐसा मानना है।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो इसीलिए मैं एवन पंजाबी के सभी दर्शकों का ध्यान पहले केंद्रित कर रहा हूं कि नशे को आप नेगेटिव ही ना सोच कर चलें।
बिल्कुल,
बहरहाल आपका प्रश्न है कि नशा जो पौराणिक समय में कैसे शुरू हुआ।
जी जी,
पहले महाराजा जो हम सुना करते हैं, मुझे पढ़ने का बहुत शौक है, बहुत किताबें पढ़ी हैं, तो पहले जब राजा महाराजा थे वो अपने रुबाब दिखाने के लिए वो इसका इस्तेमाल करते थे, इसका सेवन करते थे। और ये कहा जाता था कि मदिरा का सेवन जो है वो एक बहुत बड़ा इंसान या यूं कहें कि बहुत बड़ा राजा कर सकता है।
जी।
जैसे जैसे समय परिवर्तन होता रहा वैसे वैसे मुगलों का राज आया। मुगलों के बाद उसके बाद जब हमारे देश में अंग्रेज आए तो नशा एक पता चला कि मदिरा को विस्की कहा जाता है, वाइन कहा जाता है, शैंपेन कहा जाता है, वो भी इंजॉयमेंट के लिए कि एक हाँ थकान मटा रहे हैं, हम अपना इंजॉय कर रहे हैं तो नशा कर लें। लेकिन ये नशा उस समय में भी आज के नशे से मुझे नहीं लगता कि उस समय में जो नशा था वो एक आ, केवल और केवल इंजॉय के लिए किया जाता था। मुझे जो लगता है उस समय में मदिरा थी या ज्यादा से ज्यादा भोले शंकर का नाम लिया जाता है, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन आपने जो बात कही, हाँ बात
नहीं, वो बाद में मैं ना कहीं आपकी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूं कि जैसे आपने कहा कि राजा महाराजा या अंग्रेजों ने जब देश पे राज किया तो वो कहीं ना कहीं लगता था कि चार लोग बैठेंगे तो कुछ ना कुछ उनसे उगलवाना कैसे है, कोई बात, कोई चीज या एक स्टैंडर्ड के नशा सिर्फ राजा महाराजा ही कर सकते हैं या बहुत बड़े ऑफिसर ही कर सकते हैं। लेकिन आज का अगर बात करें, कलयुग जैसे आपने बोला या जैसे भी समय चल रहा है, ये कहीं ना कहीं ये ट्रेडिशन चेंज हो गया, वो आप बात कर रहे थे।
हम्म, मैं ये कह रहा था कि ट्रेडिशन चेंज हो गया। एक अंग्रेजी की कहावत है, everything in excess is bad.
हम्म।
हर चीज को ज्यादा मात्रा में की जाए वो बहुत हानिकारक होती है।
अच्छा, आप खाना ज्यादा खा लें, मीठा ज्यादा खा लें, नमक ज्यादा खा लें, वो भी हानिकारक।
हम्म हानिकारक। और सबसे बड़ी बात देखिए, नशे की हम बात कर रहे हैं, हम अभी हम चर्चा कर रहे हैं केवल उस नशे की जो नशा आज के समय में सोसाइटी सिंबल हो चुका है।
जी।
आज आपने कहा कि चार लोग बैठे हैं, कुछ मन से बात निकालनी हो तो हम उस समय में बैठ जाया करते थे कि इसको शराब पिला दी जाए कि मन से वो निकल जाए।
हाँ, वो
लेकिन एक शायर की मुझे पंक्तियां याद आती हैं, नशा शराब में होता तो नाचती बोतल।
जी नाच
लेकिन ये केवल सोच की बात है। उस आज तक जो भी हमने देखा उस समय में किसी चीज को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया जाता था, खास तौर पर नेगेटिव चीज को, चाहे उस समय में शराब थी, चाहे और भी नशे थे। लेकिन आज का समय कुछ और है। लेकिन हाँ, आपकी बात बिल्कुल मैं दुरुस्त करूंगा कि उस समय में अंग्रेज अपने सबॉर्डिनेट्स को या यूं कहें जो उनके स्लेव्स होते थे, जो उनके सेवादार होते थे, उन्हें ये टारगेट दे दिया जाता था कि आज आप अगर ये टास्क पूरा करेंगे तो आज आपको ये मदिरा या शराब ये वाइन पीने को मिलेगी, अंग्रेज हाँ मिलेगी।
आ, अंग्रेजी शराब आपको पीने को मिलेगी।
तो उसे देखते देखते ही तो हम लोग उसे घरों में निकालना शुरू हो गए। कहीं ना कहीं वो नशा जो था उस समय में,
पंजाबी में वो कहा जाता है घर दी कड्डी।
घर दी गड्डी, वो हम जो बात करेंगे कि उस समय में वो चीज हम पर हावी नहीं थी, जो आज आपके समय, आज के समय में बहुत ज्यादा हावी हो चुकी।
नहीं, इसकी जो देखिए वो तो चलो पुरानी बात हो गई, लेकिन जैसे मैंने कहा ट्रेंड ट्रेडिशनल और जो जैसे ये है कि लोग रिवायती नशे करते थे, शराब घर पे निकाल ली या वो महंगी थी तो अंग्रेज़ों से मिल जाती थी काम के एवज में, है ना। लेकिन आज के संदर्भ की अगर बात करें तो कैसा नशा है और उस नशे का हमारी बॉडी पे क्या असर पड़ता है?
पुरी साहब, आज के समय में जो नशा है, हम उस नशे को, उस नशे पर चर्चा करने से पहले मैं एक बार और एक एक बात पर बहुत ज्यादा तवज्जो देना चाहूंगा।
जी जी। जी जी जी।
आज का जो युवा है वो फॉलो करता है, किसी ना किसी आइकॉन को फॉलो करता है, किसी भी चीज को।
हम्म। किसी भी चीज को।
जैसा कि आपने कहा, हम, हम बात हमने अपनी चर्चा शुरू की मदिरा से, फिर हम शराब पर आए, फिर वाइन पर आए। अभी हम बात कर रहे हैं आज के युग की, और आज के युग में एक शराब को तो ये कहा जाता है अच्छा आप शराब लेते हैं बस, तो वो क्यों? क्योंकि जिस युवा जो है जिनको फॉलो कर रहा है, चाहे वो आपका सोशल मीडिया है, चाहे आपके बॉलीवुड स्टार्स हैं, चाहे रैपर्स हैं, चाहे जो भी सिंगर्स हैं, आप ये देखिए कि युवा उनको फॉलो कर रहा है, दम दम तू फूक ले, धुआं आने दे, ऐसे ऐसे लिरिक्स आने शुरू हो गए।
जी जी। बहुत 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 अच्छी बात आपने बोली है कि कहीं ना कहीं इसको डायरेक्टली इनडायरेक्टली बढ़ावा मिल रहा है सॉन्ग्स की सॉन्ग्स की वजह से, या फिल्मों में नशा दिखाया जाता है। पूरी दुनिया की जो फिल्में बन रही है उसमें लिख दिया जाता है नीचे कि सिगरेट हानिकारक है सेहत के लिए, लेकिन वो पी तो रहा है, वो नशा कर तो रहा है, वो ड्रग्स ले तो रहा है।
तो इसका मैं बताता हूं आपको सबसे बड़ा, हम लोग जो ह्यूमन बीइंग है, हम लोग जो इंसान है और जितने एशियंस हैं और खास तौर पर भारतीय हैं, मामूल हम लोग क्या विजुअलाइज चीज को ज्यादा कॉपी करते हैं।
जी।
शराब की बोतल पर लिखा होता है कि this is injurious to health, और तब भी हम उसको पढ़ते नहीं और हम शराब पीते हैं।
हेल्थ
सिगरेट के ऊपर फेफड़े बने होते हैं जिनका बहुत ज्यादा बुरा हाल दिखाया जाता है कि ये कैंसर की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन हम लोग उसे उस पर ध्यान नहीं देते। अब विजुअलाइज कैसे? अब एक स्टार है जिसको आज की युवा पीढ़ी फॉलो कर रही है, तो उसकी फिल्म का प्रोमो आता है, ठीक है, जो सेंसर बोर्ड है उसके अधीन वो जो प्रोड्यूसर डायरेक्टर है उसको लाइन लिखनी पड़ती है, ले, लेकिन जो हीरो है और वो दम फूक रहा है, तो जो युवा देख रहा है उस पर जाता है।
वो मैं वही तो कह रहा हूं, लिख दिया जाता है।
आज के समय में पुरी साहब ऐसी मूवीज भी आ रही हैं जिसमें पाउडर दिखाया जाता है, स्निफ करते हैं, स्निफ करते हुए उस, और युवा को ये लगता है ये पता नहीं क्या चीज है, उसके अंदर क्यूरियोसिटी बिल्ट होती है और तब वो नशे की तरफ, उस नशे की तरफ भाग रहा है।
ए, एक एक मैं छोटी सी बात, मजाक वाली बात है कि पुराने टाइम में ना, जब हमने जो भी पुरानी फिल्में देख लीजिए, आप कुछ भी देख लीजिए, तो घर पे कोई आता था ना, वो इतना बड़ा दूध का गिलास उन उनको हाजिर किया जाता था। चाय तो थी नहीं हमारे किसी ग्रंथ में या किसी में, चाय तो लिखी नहीं हुई, चाय तो शायद अंग्रेजों की बनाई हुई चीज़ है, ठीक है जी। तब लस्सी थी, सुबह लोग उठते थे और दूध लस्सी और जब पत्ता लेके जाते हैं ना, वो क्या बोलते हैं हिंदी में कुछ बोलते हैं उसको, कि दोपहर को लेडीज जाती थी, उसमें आप देखिए पुरानी फिल्मों में कि उसमें ना रोटियां, पांच सात रोटियां मिक्स आटे की या बाजरे की या किसी भी तरह की मक्के की रोटी है, साग है, जैसा मौसम है उस हिसाब से लस्सी थी, प्याज था और अचार था।
आ, मटका लेकर के जाते थे, हाँ।
वो पूरी मेहनत से लोग काम करते थे खेतों में, जब सरकारी नौकरियां नहीं थी तो लोग स्वस्थ थे।
इतनी इतनी आ, आज कौन 135 साल का हो रहा है या 100 साल की उम्र काट रहा है?
सबसे बड़ी बात मुझे आज के समय में संगरूर से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं भगवंत मान, उनका वो हास्य कॉमेडियन रहे हैं, आप सब लोग जानते हैं।
जी
इस समय हम पंजाब में बैठे हैं, मैं बात करूंगा। वो कहा करते थे, उनकी एक मैं उस समय में कैसेट आया करती थी, तो उनकी एक कैसेट आई थी जिसमें उनका मुझे अभी तक पंच याद है, जिसमें कहते थे कि पहले हम अपनी बहन के घर का पानी नहीं पीते थे और अपना पानी भी, हाँ, बेटियों का, बहनों का, और हम अपनी बहन या बेटी के घर जाते थे तो पानी भी लेकर चलते थे।
जी, बेटियों का, हाँ जी, ले अपना ले,
लेकिन उन्होंने बड़े हास्य इस व्यंग में कटाक्ष कर दिया आज के समय और आज के समाज पर। तो वो एक भाई अपनी बहन के घर जा रहा है और वो कह रहा है भैणे पानी ना ले आई पैगी लावांगे।
हम्म,
मीन्स परिवर्तन देखिए, परिवर्तन देखिए कि सोच का परिवर्तन हुआ।
क्या बात,
ये परिवर्तन सोच के साथ साथ विजुलाइज, मैं सारा क्रेडिट और डिसक्रेडिट, मैं क्रेडिट शब्द का इस्तेमाल इसलिए कर रहा हूं क्योंकि पॉजिटिव इंसान हूं, मैं ज्यादा क्रेडिट ये सारा देना चाहूंगा जितने हम इस समय विजुलाइज देख रहे हैं। आप भी हमें देख रहे हैं, हमें सुन रहे हैं, हमारी बात पे इत्तेफाक रखेंगे क्योंकि आप हमें देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं।
जी जी जी,
अगर हम ऐसे रेडियो पे आएंगे तो रेडियो पर उस जमाने में कितना फर्क पड़ा करता था और उस जमाने में इतना कुछ होता नहीं था। तो सारा इंपैक्ट तो ये है। अब बात करते हैं कि पहले नशा कौन सा हुआ करता था, आज के दिन टाइम में नशा क्या है।
जी जी।
ये नशा मैं जो आ, समझता हूं क्योंकि
मैं ना थोड़ी सी एक बात और और आपको कहता हूं, जो देखिए नशा करना गलत है, नशे का दुष्प्रभाव तो सेहत पे है ही, फिर भी लोग चलो रिवायती जो भी थोड़ा बहुत नशा आपने जैसे बताया हम सब लोग जानते हैं करते थे, उससे कहीं ना कहीं आप इत्तेफाक रखेंगे कि डेथ नहीं होती थी।
बिल्कुल
जो आज का जो नशा है वो अननेचुरल नशा है टोटली, ठीक है जी, उससे कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है। आज भी खबर आई थी, वो उसके बारे, बारे में हम बात करेंगे अभी, उसके बारे में मैं थोड़ा जान
मैं सिर्फ ये बात, आपने कहा कि आज का जो नशा है वो अननेचुरल नशा है, केमिकल्स हैं, लेकिन मैं उससे भी पहले एक बात बहुत बहुत बड़ी बात करना चाहूँगा और शायद एवन पंजाबी हमारे चैनल के दर्शक भी इत्तेफाक रखेंगे इससे।
जी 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 प्लीज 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 प्लीज,
आखिरी बार आप अपने बेटे या बेटी के साथ कब बैठ करके आपने ये चर्चा की थी? आज वो 16 साल का है, 18 साल का है, किसी भी एज में। आज हम पंजाब की बात करते हैं, पंजाब सबसे ज्यादा, ये तो जब से तीन महीने पहले किसान जाकर के बैठा धरने पर, गाजीपुर बैठा, सिंघू बॉर्डर बैठा या टिकरी बैठा, तब जाकर के युवा आगे आया, लेकिन उससे पहले क्यों कटाक्ष किया जाता था? इसका मुख्य कारण है जब लड़का अपने कॉलेज लाइफ में एंटर करता है या स्कूल लाइफ में, उसे ये डर रहता है कि अगर मैं शराब या बियर पी के जाऊंगा तो मुझे बहुत मार पड़ेगी।
हाँ जी जी, जी जी जी, मार
ये कारण क्यों बना? अगर स्मेल आ गई तो मुझे बहुत मार पड़ेगी, मुझे पीटा जाएगा। उस स्मेल को, वो स्मेल ना आए तो वो कहां गया? केमिकल नशे की तरफ।
वाह, ये ये बात बड़ी नोटिस करने वाली
राइट राइट, वो केमिकल नशे की तरफ गया कि वो नशा,
कि मुंह से देखिए शराब वगैरह बंदा पी लेता है तो मुंह से स्मेल आने लग जाती है। मैं कहीं ना कहीं आपसे आपकी बात से सहमत।
तो उस केमिकल नशे की उसको ये समझाया जाता है कि बेटा तेरे माँ बाप ने तेरे को पीटा, अगर तू पहले कुछ टेस्ट करके गया था और अब वो नशा कर रहा है जिसे उसको उसे फील हो रहा है। जब वो नशा घर कर जाता है तब माँ बाप तक वो बात पहुंचती है, तो तब रिहेबिटेशन सेंटर जाते हैं। मैं सबसे पहले कि इस चर्चा को हम आगे लेकर के जाएं, ये कड़ी जुड़ी है। मैं सभी अपने हाथ जोड़ करके अपने जितने भी दर्शक हैं जो इस समय माता पिता हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, कृपया अपने बच्चों के साथ चर्चा करें। अगर उसने कोई गलती की है तो उसे बिठा करके उसे बात करें, उससे बात करें कि ये इसका क्या नुकसान है, किस क्या फायदा है।
हाँ। हाँ हाँ।
अगर आप उसे मारने की बजाय, उससे लड़ने की बजाय, उससे गाली गलौज करने की बजाय अगर उसे बैठ करके उससे चर्चा करेंगे तो उस, उसके मन में एक बात घर कर जाएगी कि अगर मैं कुछ भी करूंगा तो मेरे माँ और मेरे बाप ओपन है और मेरे से बात कर सकते हैं।
जी जी जी। हाँ। हाँ।
तब ये एक स्टेप है, एक सीढ़ी है।
एक छोटी सी बात मुझे आपकी बात से ही निकली है, क्योंकि जब बात करते हैं तो बातों में से ही बात निकलती है, अपन लोग कोई स्क्रिप्ट लेके नहीं बैठे हैं यहाँ पे, कि रिवायती नशा और आज केमिकल वाला नशा है, टीका है, गोलियां हैं, ये चिट्टा है, या जो जो भी कुछ है, उसका दुष्प्रभाव बहुत ज़्यादा है। एट the end सिर्फ एक ही चीज़ है कि आप नौकरी नहीं कर सकते, आप बेरोजगार रहोगे। शायद बेरोजगारी भी एक बड़ी वजह है कि बच्चों को काम नहीं मिलता, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम जहर खा के मर जाएं या हम नशे में हो जाएं। हम हमें हिम्मत से आगे बढ़ने की ज़रूरत है। लेकिन ये जो नशा अभी समाज में बिक रहा है, जैसे आपने कहा शराब पी के जाएंगे तो माँ बाप मारेंगे, लेकिन माँ बाप को, समाज को, आसपास जो सारे लोग हमारे रहते हैं, उनको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि अगर स्मेल नहीं आ रही है फिर भी बच्चा नशे में है तो वो क्यों है।
सबसे पहली बात मैंने आपको बोला कि चर्चा करनी ज़रूरी है। उससे उससे बड़ी बात आपने बोला कि केमिकल, ये गोलियां और ये सब जितने भी टीके, इंजेक्शन जो भी कुछ भी, सबसे पहली बात, बहुत सरकारें आती हैं, सरकारें चली जाती हैं।
जी जी, कुछ भी है।
इस समय अभी हम पंजाब में हैं तो अबाउट टू अगले साल इनका कार्यकाल समाप्त हो रहा है और दोबारा चुनाव जो है विधानसभा के होने वाले हैं।
जी जी,
बाईस खत्म होगा, चौबीस में आपके संसदीय चुनावों का समय आ जाएगा।
आ जाएगा।
बहुत चुनावी वायदे होते हैं, नशे को जड़ से उखाड़ दिया जाएगा, लेकिन फिर जब पता चलता है कि नशे को बेचने में लिप्त कोई मंत्री या संतरी है, तो सबसे पहली बात तो पुरी साहब, हम बच्चों को, मैं उससे भी बड़ी बात कि बच्चों को हम इसके बारे में प्रोज एंड कॉन्स बताएं।
जी जी जी।
एक चर्चा इस पे ये भी करें कि सब ये आज इतनी इजी इजी क्यों है? क्यों दुबई में शराब पीने वाले के हाथ काट दिए जाते हैं, बेचने वाले के क्यों नहीं? ऐसे कानून है, तीन कानून आपने बता बना दिए कि एमएसपी की गारंटी नहीं है, लेकिन तीनों कानून बन गए, किसानों के लिए बना दिए आपने। एक अभी एक ताज़ा ताज़ा है, मैंने खबर की है, एक ऐसा भी अब होने जा रहा है पंजाब में, रिंग रोड निकलने वाला है, तो ज़मीन रातों रात वो रिंग रोड के अधीन हो जाएगी। चलिए इस पर चर्चा नहीं करेंगे, चर्चा हमारी नशे पर है।
जी जी जी
तो क्यों नहीं ऐसा कानून लाते ऐसा स्ट्रिक्ट कानून लाते कि
जो अननेचुरल नशे हैं, जो नशा नहीं है एक्चुअली वो दवाई है, क्योंकि हाँ वो किसी बहुत रेयर केसेस में मरीज को दी जाती है जब लगता है कि इस दर्द से तड़प तड़प के उसकी जान निकलेगी या ऐसी कोई दिक्कत है, उसको हम नॉर्मली बच्चे हमारे यूज कर रहे
जो अननेचुरल दवाई। और अब हम बात करते हैं, एक इंसान अगर नशा करता है घर में, परिवार में, सपोज एक इंसान को ये केमिकल नशा जिसे हम अननेचुरल नशा कह रहे हैं, ये लग गया, वो एडिक्टेड नहीं हुआ, उसके साथ साथ वो पूरा परिवार जो है वो उस एडिक्शन का शिकार हो गया।
हैं। जी, लत लग गई, शिकार,
पहले उसके माँ बाप उस पर सख्ती करेंगे, वो चोरी करेगा, वो घर में से सामान उठाएगा, पैसा चोरी करेगा।
हाँ जी,
जब उस पर भी सख्ती होगी तो फिर मारने पर उतारू होगा। ऐसे पंजाब में सैकड़ों उदाहरण है, किसी बेटे ने, पोते ने अपनी दादी को मार दिया, किसी बेटे, पूरे भारत में ऐसे कई उदाहरण हैं।
पूरे भारत।
तो सबसे बड़ी बात, अगर हम बच्चे को शुरू से ही हमें यह पता हो कि बच्चे के मन में हमने ये अपनी, अ, उसे समझा दिया कि कोई भी बात हो तो हमसे आकर के चर्चा कर।
हाँ, सबसे बड़ी बात, एक आपकी बात चलती रहेगी, सोसाइटी बच्चे की कैसी है इस पे हमें ध्यान रखना है।
ध्यान सबसे मेजर फैक्टर है।
बच्चा आजकल सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया अच्छी चीज़ है अगर आपको ढंग से यूज़ करें उसको। अगर सोशल मीडिया पे और भी बहुत कुछ है, अगर आप अपनी पढ़ाई या अपने वर्किंग को छोड़ के जिधर मर्जी चल पड़ो, वो तो सब खुला ही है अपने लिए।
बिल्कुल।
तो
सबसे पहली बात सर, माँ बाप को अपने बच्चों के साथ ज्यादा चर्चा करनी जरूरी है, फ्रेंडली रहना चाहिए।
फ्रेंडली रहना चाहिए ज़्यादातर।
आज के समय में हुआ क्या, पहले संयुक्त परिवार हुआ करते थे।
हाँ जी जी,
मुझे याद है मेरे पांच चाचा ताऊ हम एक ही घर में रहते थे।
हम्म,
उन अगर दो दो का भी मैं एवरेज निकालूं तो हम बीस से पच्चीस लोग एक घर में रहते थे। शाम को अगर खाना बनता था एक साथ खाते थे, तो पच्चीस से तीस लोग अगर खाना एक, एक साथ खाते थे तो बहुत ज़्यादा समय व्यतीत होता था।
जी जी जी,
<clears throat> और ये भी पता लगता था कि ताऊ के लड़के ने क्या किया आज, चाचा के लड़के ने क्या किया, दादाजी ने आज क्या करके आए हैं और पापा ने क्या किया, राइट। और आज क्या रहता है कि आज हम इतना अपने आप को प्राउड फील करते हैं, मेरा सेक्टर पंद्रह ਦੇ ਵਿੱਚ कोठी है जी चंडीगढ़, कितने कमरे हैं जी, दस कमरे हैं, और जने कितने हैं रहने वाले घर में, चार। बेटा कौन से कमरे में रह रहा है, बेटी कौन से कमरे में रह रही, माँ बाप कौन से कमरे में रह रहे।
कुछ पता नहीं।
तो उसका मुख्य कारण यह है कि हम एक दूसरे से बात ही नहीं कर पा रहे। अगर हम एक दूसरे से चर्चा ही नहीं कर रहे। मुझे एक बात, एक मेरी लाइफ का प्रिंसिपल है, इफ यू शेयर, अगर आप किसी चीज को शेयर करते हैं तो then you must be care.
हम्म, जी जी जी,
Means अगर आप शेयर करेंगे तो केयर करेंगे, चाहे वो रिलेशन है, चाहे वो आपका प्रोफेशन है।
हम्म,
अगर आपके प्रोफेशन में सपोज करें कि आज हम ये चर्चा कर रहे हैं, हमें लाइट से प्रॉब्लम हो रही है और हम इस लाइट मैन को शेयर ही नहीं करेंगे, भाई साहब लाइट में प्रॉब्लम है, तो वो क्या होगा, वो हमारे मन में रह जाएगी, तो लाइट मैन से हमारा क्या रहेगा, डिस्कनेक्शन होना शुरू हो जाएगा।
जी जी जी।
ऐसे ही माँ बाप पे है, बच्चे माँ अपने मन की बात कर ही नहीं पाते क्योंकि माँ बाप ने एक खाई बना ली है। तो वो क्या करते हैं, एक शॉर्टकट ढूंढते हैं, एक ऐसी चीज ढूंढते हैं।
मैं एक छोटी सी बात बीच में कहना चाहूंगा, बच्चों के मन में डर नहीं डालना चाहिए शुरू से। तू पढ़ के नहीं आया, तूने वो नहीं किया, तेरे नंबर कम आ गए। बहुत से लड़कों ने, कल भी हमने स्टोरी की है कि म, वो पढ़ाई में कमजोर है, बाकी चार सारे चीज़ों में वो अच्छा है, लेकिन उसको स्कूल से भी कहा तेरा हर बार यही हाल है, तेरा फलाना है। जब दसवीं का उसका रिजल्ट आया तो उसने बाप के आने से पहले पहले फंदा लगा लिया जी, बस। फिर वो कहता जी हमने तो हमारे से गलती होगी। भाई ऐसी गलती कर क्यों रहे हो?
दर्शक भी देख रहे हैं, मैं एक बात कहूंगा, हम सबको एक चीज पे इत्तेफाक रखना चाहिए कि एवरीथिंग स्टार्ट्स फ्रॉम मी, सब कुछ मुझसे शुरू होता है। मैंने आपको कुछ कहना है तो सबसे पहले मुझे यह सोचना चाहिए कि आपको मैं ब्लेम करने से पहले मेरे अंदर तो नहीं है वो चीज। अगर हम ये सोच लेंगे कि हर चीज मेरे से शुरू होती है तो देखिए हल कितने अच्छे निकलने शुरू हो जाएंगे।
ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਿ ਆਪਣੇ ਮੰਜੇ ਥੱਲੇ ਸੋਟਾ ਮਾਰ ਲਓ, ਉਹੀ ਗੱਲ।
हाँ हाँ, तो वो कहने की बात है कि हम लोग अगर अपने बच्चों बच्चों से एक समय का, दिन में तीन समय, हम लोग सुबह स्कूल कॉलेज जा रहे हैं, माँ बाप आज आज के समय में महंगाई इतनी है, कल सभी विपक्षी दलों ने सौ रुपये डीजल होने जा रहा है और सौ के पार पेट्रोल होने जा रहा है, तो महंगाई इतनी है, बेसिक नीड्स को पूरी करने के लिए हम लोग भाग रहे हैं, पहुंचना कहाँ है किसी को नहीं पता, भाग जरूर रहे हैं।
भाग
और दूसरी बात, अगर हम सुबह नहीं मिल पा रहे, दोपहर में नहीं मिल पा रहे, एक समय ऐसा होना चाहिए खाने के टेबल, खाने का टेबल पे हम इकट्ठे हों, बजाय इसके कि आपके पड़ोसी का लड़का नशा कर रहा है, बजाय इसके कि आपका बेटा नशा या बेटी नशे में है या आपके हस्बैंड या आपकी पत्नी नशे में है, सॉल्यूशन ढूंढना चाहिए।
रात का खाना खा ले,
प्रॉब्लम तो है ही, अगर बार बार प्रॉब्लम को डिस्कस करेंगे तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम नजर आएगी।
हाँ
अगर सॉल्यूशन निकालेंगे तो बजाय किसी को ब्लेम करने के, ये मेडिकल नशा आज के समय में गली में घूम रहा है, आज के समय में इतनी इजी अवेलेबिलिटी हो चुकी है, जब इजी हो जाएगा तो वो तो कभी भी मिल जाएगा।
जी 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 हाँ। एक बात और है कि कोई ना कोई बंदे को प्रॉब्लम है, चाहे लेडी है, चाहे कोई बेरोजगार है, चाहे किसी को, अगर उसकी अ, समस्या का हल परिवार में बैठ के उसको मिल जाए तो मेरा ख्याल नहीं उसको नशे करने की जरूरत क्या है। अगर उसको घर से पूरा प्यार मिल जाए तो वो कहेगा यार इसको पासे कर, ये प्यार बहुत बड़ी चीज।
अगर आप, मैं बताता हूँ पुरी साहब, ऐसे मैं कई रिहैब्स को जानता हूँ, नशा मुक्ति केंद्रों को जानता हूँ जिनका प्रोसीजर बहुत अच्छा है। और एक और हम बात कह दें कि हम किसी का विज्ञापन करने के लिए नहीं बैठे, ना हम किसी रिहैब का नाम लेंगे, लेकिन मैं कैसे, बहुत से ऐसे नहीं कह रहा, मैं केवल पांच से दस फीसदी ऐसे रिहैब्स हैं, ऐसे नशा मुक्ति केंद्र है, बाकी नब्बे फीसदी इस नशे के कारण बिजनेस बन चुका है।
बिल्कुल नहीं नहीं जी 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 जी
ऐसे भी नशा मुक्ति केंद्र हैं जो ऑथराइज्ड नहीं है लेकिन चल रहे हैं।
चल रहे
माँ बाप या पत्नी या पति या परिवारजन वो चाहते हैं कि हमारा बच्चा जो है खराब हो चुका है, इससे पहले कि इसकी रोज कंप्लेंट आ रही है, पैसा खराब कर रहा है, दस बीस हजार रुपया महीना नशा मुक्ति को देते हैं, इसको उठा करके वहां फेंक आते हैं।
हालात वैसे के वैसे।
हालात वही नहीं, वहां पर नशा भी सर्व हो रहा है। अगर आप उसको बीस पच्चीस तीस हजार रुपया महीना नशे मुक्ति को दे, दे रहे हैं तो वहां पर वो इजी और हो गया उसके लिए। अगर हम बात करते हैं रिहेबिलिटेशन सेंटर्स की, नशा मुक्ति केंद्र की, तो नशा मुक्ति केंद्र एक व्यवसाय बन चुका है। बजाय अगर हम नशा मुक्ति केंद्र के, आप अपने पहले बच्चे के साथ बैठें, उसके साथ समय स्पेंड करें, मैं बहुत से ऐसे ज़िंदगी में, मैं अगर अपना उदाहरण देना ही बैठूं तो एक एपिसोड और कर सकते हैं। मैंने बड़ी नज़दीकी से पुरी साहब, ये मैं सच्चाई बोल रहा हूँ और लाखों करोड़ों दर्शक हमें देख रहे हैं। मेरा नाम स्वर्णजीत सिंह बावा है। मैंने अपना बचपन से लेकर के बड़े होने तक इस नशे को बड़ा करीबी से देखा है।
जी जी।
मैं इस माहौल में पल करके बड़ा हुआ हूँ और मैंने अपनी पढ़ाई की, पोस्ट ग्रेजुएशन की, मैंने मास कॉम किया, मैंने सब कुछ किया। चलो वो मेरा अब मेरे लिए नहीं है, लेकिन निकलना जरूरी है।
हाँ पर जी।
और मैं जिस माहौल में रहा, जिसके कारण रहा, वो कारण भी ठीक हुए, लेकिन होते तभी हैं जब आप चर्चा करते हैं, जब आप शेयर करते हैं।
जी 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 जी।
अगर आपने किसी को दरकिनार कर दिया, मुझे पता है इस समय आप जो आहत हैं वो इस समय बैठे सोच रहे होंगे कि भाई साहब जिस तन लागे सोई तन जाने, मेरे तन को लग चुका है और मैं जान चुका हूं, लेकिन फिर भी अभी आप बैठ रहे हैं, लेकिन हर चीज देखिए, नशे से ग्रस्त होता होता आपका भाई, आपकी बहन या आपका बेटा, उसे जितने वर्ष लगे तो एकदम से तो वो ठीक होगा नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो हमें सबसे पहले कारण ढूंढना होगा, बजाय उसे इग्नोर कर दें।
नहीं, जे अगर हम सोचें कि ये नशा कर रहा है, कितने सालों से कर रहा है, साल, दो साल, चार साल, पांच साल, कि आज ही छोड़ दे भाई, उसको मेरा ख्याल से है तो पता नहीं गलत है कि ठीक बात है, स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे थोड़ा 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 करके उसको उसकी डोज को कम करके, ऐसा ही होता है। तो उसको बड़े ये प्यार से होने वाला काम है, बातों से होने वाला काम है, बात करके ही इसका कहीं ना कहीं सोल्यूशन निकलेगा। अगर हम ये सोचते रहे कि सरकारें कर देंगी या प्रशासन ठीक कर देगा, तो कहीं ना कहीं वो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन हमें अपनी जिम्मेवारी समझने की जरूरत।
पुरी साहब, पुरी साहब, आपने प्रशासन और सरकार का नाम लिया। हम इस नशे से संबंधित हम कार्यक्रम और भी करते रहेंगे, ताकि शायद हम दोनों अब एवन पंजाबी के माध्यम से शायद किसी एक का मन मन ठीक कर पाए।
जी जी। जी जी जी। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल।
तो बात अगर प्रशासन और आ, सरकारों की आती है तो सर ये लिप्त हैं ये लोग, इनको भी अपनी ड्यूटी समझनी पड़ेगी, इनको भी समझना पड़ेगा।
जी।
लेकिन ये समझ रहे हैं अब, इसका कारण बताता हूं, क्योंकि पहले इन्हें पैसा बहुत ज्यादा मिलता था, आज इनके घर में भी ये नशा घर कर चुका है। आज बहुत से ऐसे पुलिस अफसरों को आप भी जानते होंगे, मैं भी जानता हूंगा, जिनके परिवार में जिनका इकलौता बेटा नशे के अधीन है, किसी की इकलौती बेटी नशे के कारण भगवान को प्यारी हो चुकी है, और किसी मंत्री का इकलौता लड़का हैंडीकैप्ड हो चुका है।
जी जी जी।
तो ऐसे बहुत से ऐसे स्टार्स हम जानते हैं।
कुछ ही बातें मैं सुनने में आई हैं पिछले कुछ सालों में कि बहुत सारे लोग जो खबरों में हम देखते हैं कि बहुत बड़े लेवल पे जो लोग नशा बेचते थे, उनके खुद के बच्चे नशे के कारण वो मर चुके हैं, डेथ हो चुकी है।
स्वर्ग और नर्क किसने देखा है साहब? सच्चाई तो यह है मृत्यु है, ये हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं।
ये नशा लास्ट में आप साल बाद मरे, दो साल बाद मरे, चार साल बाद मरे, एंड
हाँ, इसका एंड जो है, नतीजा जो है गलत है। अब बॉलीवुड में देख लें, सुशांत सिंह राजपूत पर उदाहरण बहुत बड़ा है, वो क्या था क्या नहीं वो अब एक ठंडे बस्ते में पड़ चुका है। बहरहाल उस पर हम बात नहीं करेंगे, लेकिन बात हम करेंगे कि नशे के प्रोज एंड कॉज हैं। आजकल जो केमिकल नशा घर घर गली गली में घूम रहा है, बजाय अगर हम ब्लेम करें सरकारों को, प्रशासन को, पुरी साहब ने बिल्कुल ठीक कहा, सरकार और प्रशासन का तो है ही कर्तव्य, क्योंकि हम उन्हें चुन करके भेजते हैं विधानसभा या संसद में, और ब्यूरोक्रेसी में आईएएस आईपीएस आते हैं, उनका उन्हें शपथ दिलाई जाती है, लेकिन उसके साथ साथ हम लोग को सबसे पहले अपने बच्चों पर ध्यान देना है। पुरी साहब की एक बात को मैं बहुत ज़्यादा तवज्जो दूंगा कि आपको अपने बच्चों के साथ सबसे पहली बात तो टाइम स्पेंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और दूसरा उनसे चर्चा करनी बहुत ज़रूरी है, उनके साथ बैठना ज़रूरी है, उनके साथ टाइम स्पेंड जितना ज़्यादा समय व्यतीत करेंगे। मुझे पता है कि आज के समय में घर चलाना आसान नहीं है, लेकिन चाहे आध घंटा निकालें, चाहे पंद्रह मिनट निकालें, या अगर आप बाहर रहते हैं अपने घर से तो शायद पांच मिनट फोन पर ही बात कर लें।
बिल्कुल बिल्कुल। वीडियो कॉल हो जाती है आज आजकल।
हाँ, दिन में आप उनसे पूछ लें आप दिन में क्या किया, बोल अगर आपको आपका आज दिन में क्या किया, अगर कुछ गलत भी किया तो उसे रूम दें, उसे ये बोले कि आप कुछ भी बात कर सकते हो।
हाँ, कम से कम मैं ना कहीं बाबा जी आपकी बात से सहमत हूँ, थोड़ा सा शुरुआत अगर परिवार से हो जाए तो मेरा ख्याल है ये कहीं ना कहीं सुधरने की तरफ पहला कदम होगा।
तो नशे को आप कहीं ना कहीं हावी मत होने दें, क्योंकि एक बात है, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, मन जीते जगजीत। तो मन से अगर जो हार गया वो तो हार गया। तो कहीं ना कहीं आप लोगों को, हम लोगों को मिलकर के संयम रखना है और अपने परिवार, हाँ सबको, यह एक कलेक्टिव एफर्ट है, एक सबका मिला जुला एफर्ट है, और उन्हें बिल्कुल इग्नोर ना करें।
सबको, सबका, सबका काम है। बिल्कुल।
मैं तो एक बात कहता हूं पुरी साहब, जो नशा नशे से ग्रस्त है मैं उन्हें पेशेंट कहता हूं, वो बीमार बोलता हूं।
हाँ, ये बात कहीं ना कहीं।
मैं उन्हें कोई नशैया कह देता है, कोई नशेड़ी कह देता है। नशा करने वालों को नशैया कहना दुरुस्त नहीं होगा, उन्हें इग्नोर कर देना दुरुस्त नहीं होगा। उनकी बात को समझना जरूरी है, उनसे चर्चा जरूरी है, और वो बीमार है, उनकी बीमारी को समझना चाहिए। जैसे कोई पेशेंट कैंसर पेशेंट है, कोई टीबी पेशेंट है, कोई तरह तरह की बीमारी है, ऐसे ही अगर कोई नशे से ग्रस्त है तो वो बीमार है उस समय, तो उसकी बीमारी को एनालाइज करना चाहिए। अभी मैं बस इतना ही कहूंगा, बाकी
हाँ जी जी जी, वो ये बात आप आए हुए थे इसीलिए हुई कि आज एक हमारे पास खबर आई है कि लुधियाना में कहीं एक केस हो गया है, कोई चिट्टा बेचने वाली लेडी वहाँ पे बेचती थी। चलो बेचने वाले का तो जो काम है सो है, जिसने खाया वो लड़के की आज या कल डेथ हो गई। वहाँ से ये ख्याल आया कि जो उसके परिवार वालों ने भी ये बोला है कि जी हमने बहुत बार प्रशासन को और पुलिस को शिकायत की है उसकी, क्योंकि वो, वो दोनों तरह के धंधे चला रही है, नशा भी और देह व्यापार का भी धंधा है। तो कहीं ना कहीं अगर ऐसी खबर आ रही है तो पुलिस को, प्रशासन को थोड़ा जरूर सोचना पड़ेगा इसके।
बिल्कुल। और ये आ, मेरा तो चलते चलते बस इतना हाथ जोड़ करके विनती है, पंजाब सरकार को भी आ, सोचना चाहिए, क्योंकि अभी एक विडंबना है पुरी साहब, चल बस अब हमारे पास समय का अभाव है कि अभी देखिए चुनाव आने वाले हैं और चुनावी मंच से नेता आपको बहुत बड़े वायदे कहेंगे और ये कहेंगे कि हम नशा मुक्त पंजाब कर देंगे।
जी जी
और चलिए चुनावी वायदे तो उनका करना धर्म से अधिकार है, लेकिन एवरीथिंग स्टार्ट्स फ्रॉम मी, ये याद रखिएगा कि सब कुछ मुझसे शुरू होता है।
जी जी।
अगर मैं सोच लूँ कि मेरे परिवार में जो नशे से ग्रस्त है मैं उससे चर्चा करूं, और अगर कोई ग्रस्त नहीं भी है तो बच्चों के साथ टाइम जरूर लगाएं।
हाँ।
ये नशा नहीं तो आज नहीं तो कल,
जो जो नहीं है तो कल को किसी वजह से जाए नहीं, दोस्तों की वजह से, सोसाइटी की वजह से, या अपनी किसी प्रॉब्लम को लेके जो आपके साथ शेयर नहीं हो।
आज नहीं तो कल ये नशा घर पर पहुंच जाएगा। ये सौ फीसदी ये हम लोग इसी लिए चिंतित हैं और आज अपने चैनल के माध्यम से आपके समक्ष ये खबर लेकर के आए हैं, ये रिपोर्ट लेकर के आए हैं और एक कार्यक्रम के माध्यम से आप तक लेकर के आए हैं कि ये दस्तक दे रहा है आपके दरवाजे पर।
जी जी जी।
सोचना आपने है क्योंकि मर्जी आपकी है, आखिर सर आपका है।
बाबा जी आपका जितना शुक्रिया करें आज बहुत कम है, सीनियर पत्रकार हैं हमारे चैनल के, और मैं मैंने सोचा नहीं था कि आप कहाँ से कहाँ बात को ले जाएंगे, क्योंकि हमें वक्त नहीं मिला, लेकिन बहुत अच्छी बात हुई है। कोई गलती रह गई हो तो हम क्षमा चाहते हैं दोनों भाई। तो ऐसी ही किसी बात पे हम दोबारा चर्चा करते रहेंगे।
इस इस एपिसोड को मैं एपिसोड इसलिए कह रहा हूं क्योंकि नशे के ऊपर मैं हम हमारे पास इतनी डिटेल हिस्ट्री है कि हम लगातार 24 घंटे बोल सकते हैं और हम इसे अलग अलग 15-20 मिनट के इसी कार्यक्रम के माध्यम से इसे हर हफ्ते लाते रहेंगे ताकि शायद हम एक इंसान की ज़िंदगी में परिवर्तन ला सकें।
जी जी जी। जी जी जी।
अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू.